Hello dear students dear students हम फ़र्स्ट चैप्टर कर रहे थे पोल साइंस का राष्ट्र निर्माण की चुनौतियाँ, जो हमारी सेकंड बुक है उसका फ़र्स्ट चैप्टर है ये। और मणिपुर जो मणिपुर को भारत में मिलाया गया था, वहाँ तक का पोर्शन हमने देख लिया था। अब हम आगे बढ़ते हैं राज्यों का पुनर्गठन, कि भारत जब आज़ाद हो गया तो रजवाड़े अलग थे जो ब्रिटिश के अंडर था वो एरिया अलग था तो कैसे राज्यों का निर्माण हुआ, राज्य कैसे बने इसमें से, कैसे उनकी सीमाएँ तय की गई, ये सारी चीज़ें इसके अंदर हम देखेंगे। तो जब राष्ट्र हमारा आज़ाद हुआ था बंटवारे के समय, देसी रियासतें जो हैं उनका विलय देश के अंदर किया गया था, लेकिन इसी से समस्या का अंत नहीं हो गया था। आंतरिक सीमाओं को तय करना एक बहुत बड़ी चुनौती थी हमारे देश के सामने। देश के अंदर जो चुनौती है हमारी वो बहुत बड़ी थी, मतलब कैसे राज्यों का बंटवारा किया जाए, प्रशासनिक विभाजन का मामला था, क्योंकि पूरे देश को चलाने के लिए एक इंसान या एक केंद्र सरकार जो है वो नहीं चला सकती। तो इसमें बहुत सारी समस्याएँ सामने आई थी और हमारे देश में अलग अलग भाषा थी, अलग अलग संस्कृति थी और इसको भी खंडित नहीं होने देना चाहती थी जो इंडिया की सरकार थी। तो इसके लिए क्या क्या किया उन्होंने, राज्यों का पुनर्गठन करने के लिए पुनर्गठन आयोग का निर्माण किया गया, इसके बारे में हम आगे पढ़ेंगे। इसमें सबसे पहले क्या था, क्षेत्रों को किस तरीके से बांटा हुआ था, जो रजवाड़ों के अंडर थे क्षेत्र उनकी एक सीमा जो उन्होंने सिर्फ ऐसे ही सीमा मान ली थी, अब ब्रिटिश के अंडर आता था, ब्रिटिश काल में जो ब्रिटिश लोगों ने जो क्षेत्र जीत लिया था उसको एक अलग क्षेत्र बना दिया जाता था। तो इस तरीके से सीमाएँ जो है वो बनावटी थी और इन बनावटी सीमाओं को खारिज कर दिया गया था भारतीय सरकार के द्वारा। फिर उन्होंने कहा कि भाषा के आधार पर हम राज्यों को बनाएँगे और इसके लिए राज्यों का पुनर्गठन, मतलब भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किया जाएगा। तो 1920 में कांग्रेस के दो अधिवेशन हुए थे। कांग्रेस का पहला ये जो अधिवेशन हुआ था नागपुर में, इसमें ये बात रखी गई कि जो राज्यों का पुनर्गठन है वो भाषा के आधार पर होगा। ये यहाँ ये लिखा हुआ है कि भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन होगा। तो इसमें पूरी कोशिश की गई। इसके बाद क्या होता है कि आज़ादी के बाद, बंटवारे के बाद ये स्थिति बदल गई थी, क्योंकि आज़ादी के बाद हमारे देश के जो नेता हैं वो ये चाहते थे कि अगर भाषा के आधार, मतलब वो उनका मानना था कि भाषा के आधार पर अगर प्रांत को बांटा जाएगा तो देश में अव्यवस्था फैल जाएगी और देश के कई टुकड़े हो जाएँगे, देश टूट जाएगा। तो उनका ये मानना हुआ करता था, तो भाषा के आधार पर वो नहीं चाहते थे। और दूसरी बात ये थी कि अगर हमने भाषा के आधार पर देश को बना दिया या राज्यों को बना दिया तो जो हमारी मेन प्रॉब्लम है सामाजिक और आर्थिक चुनाव चुनौतियों की, उनसे हमारा ध्यान भटक जाएगा, हम भाषा में ही उलझ कर रह जाएँगे। तो ये बहुत बड़ी बड़ी समस्याएँ थी। तो केंद्र सरकार ने क्या किया, भाषा के आधार पर जो राज्य बनाने का फैसला था उसको पोस्टपोन कर दिया, स्थगित कर दिया। लेकिन इससे बात नहीं बनी और ये मामला तो स्थगित कर दिया था, लेकिन रजवाड़ों की समस्या, बंटवारे की ताज़ा यादें, ये समस्या भी चलती ही रही थी साथ में। लेकिन इस फैसले का, सरकार ने जो ये फैसला लिया कि बिल्कुल भी जो है नहीं किया जाएगा भाषा के आधार पर राज्यों का निर्माण, तो देश के अंदर बहुत ज़्यादा जो दंगे हैं वो भड़क गए। तेलुगु भाषी क्षेत्र की अगर हम बात करें, पहले मद्रास प्रांत हुआ करता था, आज मद्रास में से तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश दोनों ही बने हुए हैं, कुछ हिस्से इसके कर्नाटक और केरला में भी गए हुए हैं। तो पहले मद्रास प्रांत हुआ करता था, यहाँ के लोगों ने जो तेलुगु वासी थे उन्होंने डिमांड की कि हमें आंध्र प्रदेश नाम से एक नया राज्य चाहिए, तो आंध्र आंदोलन के नाम से एक आंदोलन चलाया गया और ये आंदोलन बहुत ही तेज़ रुख पकड़ गया, क्योंकि इसमें केंद्र सरकार ना हाँ कर पाई ना ना कर पाई। और क्या किया, गांधीवादी नेता हुआ करते थे कांग्रेस के ही और गांधी के फॉलोअर हुआ करते थे पोटी श्री रामुलु, इन्होंने अनिश्चित काल हड़ताल घोषित कर दी, अनशन पर बैठ गए। छप्पन दिनों तक ये अनशन पर बैठे रहे, भूख हड़ताल इन्होंने की और इनकी डेथ हो गई। और इनकी मृत्यु होने के बाद आंदोलन और भी तेज़ हो गया, जगह जगह हिंसक घटनाएँ होने लगी। फिर आखिरकार सरकार को ये बात माननी पड़ी कि आंध्र प्रदेश को हम एक नया राज्य बना रहे हैं और दिसंबर में उन्नीस सौ बावन दिसंबर में आंध्र प्रदेश भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य था और आंध्र प्रदेश में से टूट कर बनने वाला अंतिम राज्य अब तेलंगाना है। ठीक है, तो इस तरीके से पहला राज्य जो है वो आंध्र प्रदेश से बनाया गया। यहाँ फिर उन्नीस सौ इकसठ में कैसा था हमारा भारत ये दिखाया गया है। उस समय जो है ये छत्तीसगढ़ है अलग नहीं हुआ था, उत्तराखंड अलग नहीं हुआ था, पंजाब से हिमाचल और हरियाणा अलग नहीं हुए थे, झारखंड अलग नहीं हुआ था, असम से मेघालय अलग नहीं हुआ था और नागालैंड जो है वो हिल्स जो है वो भी इसका जो क्षेत्र नागालैंड वो उन्नीस सौ तिरसठ में बना था। तो बहुत सारे क्षेत्र जो हैं वो बने नहीं थे, तेलंगाना तो अब लास्ट में ही बना है। तो ये राज्य जो हैं उस समय तक बने नहीं। पीछे नीचे क्वेश्चन पूछ रखे हैं, उनमें से आपको आंसर देने हैं कि कौन सा राज्य किसमें से बना है। जैसे गुजरात है तो स्वतंत्र राज्य बनने से पहले निम्नलिखित राज्य किन मूल राज्यों के अंग हुआ करते थे। गुजरात की बात करें तो मुंबई एक, बम्बई एक राज्य हुआ करता था जिसमें से टूट कर गुजरात और महाराष्ट्र दोनों बने थे। हरियाणा पंजाब में से अलग हुआ है, मेघालय असम में से अलग हुआ है और छत्तीसगढ़ मध्य प्रदेश में से अलग हुआ। तो इस तरीके से क्वेश्चन जो है वो दे रखे हैं, हमें आंसर इनके देने हैं। अब आगे बताया गया है, यहाँ एक जो चित्र दिखाया गया है उसमें ये दिखा रखा है कि जो प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू है वो कुछ लोगों से घिरे हुए हैं और ये लोग कौन हैं, ये देश की मांग, राज्य, अलग राज्य की डिमांड करने वाले लोग हैं। और इतनी कन्फ्यूजन हो गई थी कि हर कोई अपना अलग राज्य मांग रहा था, तो प्रधानमंत्री जो हैं वो समस्या में आ गए थे। तो इसके लिए क्या किया गया, एक अलग से आयोग बनाया गया। ठीक है, राज्य पुनर्गठन आयोग बनाया गया। उन्नीस सौ तिरपन में ये अधिनियम लाया गया और उन्नीस सौ छप्पन में इस आयोग ने अपनी रिपोर्ट जो है वो सौंप दी। इसके अंतर्गत चौदह राज्य और छः केंद्र शासित केंद्र केंद्र शासित प्रदेश है वो बनाए गए। और इस फिगर में जिन्होंने हड़ताल की थी छप्पन दिन की और छप्पन दिन के बाद जिनकी डेथ हो गई थी, उनका शॉर्ट में जीवन परिचय है वो दिया हुआ है, इसको भी आप ज़रूर रीड कर लें। अब आगे एक और कार्टून जो है वो दिया हुआ है। इस कार्टून में क्या दिखाया गया है कि ये जो सुराई है, जो आपको ये सुराई दिखाई दे रही है, ये है स्टेट रिकॉग्नाइज कमीशन, मतलब राज्य पुनर्गठन आयोग। और भाषा विवाद बड़ा है और ये आयोग छोटा है, तो इस आयोग के सामने भी भाषा के आधार पर जो राज्यों की डिमांड है वो एक बहुत बड़ी समस्या थी और इतनी बड़ी समस्या को सोल्व करने का काम जो है आयोग कर रहा था। तो बहुत बड़ी समस्या थी, बहुत मुश्किल काम था हमारे आयोग के लिए। इसके बाद अगर हम देखें तो आज़ादी के बाद हमारे देश के नेताओं का क्या मानना था कि हमारे देश में एकता बनी रहे, एकता पर कोई आँच ना आए। लेकिन उनका ये भी मानना था अगर भाषा के आधार पर इस तरीके से राज्य बनते रहेंगे तो फिर देश के, के टुकड़े हो जाएँगे, देश टूट जाएगा। लेकिन बाद में सरकार ने मन बना ही लिया कि पुनर्गठन राज्यों का कर ही दिया जाए, क्योंकि जगह जगह डिमांड होने लगी थी, जगह जगह जो है बंटवारे अलगाव के कारण खतरे में आ गया था हमारा देश, क्षेत्रीय मांग बढ़ रही थी। तो इस तरीके से उन, उनको बाद में ये एहसास हुआ कि इस कदम को अगर हम उठा लेते हैं और इस कदम से कुछ अच्छा ही हुआ, जैसे आंध्र प्रदेश अलग राज्य तो बना लेकिन देश की एकता, देश के अंदर ही वो शामिल रहा, तो इसको एक लोकतांत्रिक कदम समझा गया। तो पुनर्गठन आयोग की घटना को आज पचास साल से भी ऊपर हो गए हैं। इसके बाद भी पहले कुछ लोगों का मानना था कि इससे देश के अंदर प्रॉब्लम्स आ जाएँगी, देश टूट जाएगा, पर ऐसा कुछ नहीं हुआ। अब राजनीति और सत्ता में भागीदारी का रास्ता जो है अब क्या हो गया था, पहले लोगों का क्या मानना था कि अंग्रेजी भाषी ही नहीं आएँगे, अब वो लोग भी आ सकते हैं जो अपनी अलग-अलग भाषा के, आ, मतलब अलग-अलग भाषा के लोग भी राजनीति या सत्ता में आ सकते हैं, सिर्फ अंग्रेजी बोलने वाले ही नहीं आएँगे। तो भाषावार पुनर्गठन के राज्यों के सीमांकन के लिए एक समरूप आधार भी मिला कि कैसे राज्यों की सीमा का जो है सीमांकन किया जाए, कैसे सीमा का सीमा को निर्धारित किया जाए। तो ये चीज़ें भी साफ होने लगी और देश टूटा नहीं बल्कि देश के अंदर एकता और भी मजबूत हो गई जब भाषा के आधार पर राज्य बन गए, उनकी डिमांड भी पूरी हो गई और देश टूटा भी नहीं, अलग-अलग राज्यों में बटा भी नहीं। अब <clears throat> इसके बाद अगर हम देखें तो इस चीज़ को क्या माना गया, लोकतांत्रिक तरीका माना गया। और लोकतंत्र का मतलब सिर्फ संविधान पर अमल करना या देश में चुनाव होना, यही लोकतंत्र नहीं है। लोकतंत्र का मतलब है कि अलग-अलग लोगों की मतलब विभिन्नताओं को एडमिट करना और उन्हीं के आधार पर जो है विचारधाराओं को बनाना। जैसे एक छोटा सा एग्जांपल ले लेते हैं, हमारे परिवार में जितने भी लोग हैं, हो सकता है हमारे हमारे फादर के साथ या मदर के साथ या भाई या बहन के साथ विचार ना मिले, लेकिन हम वहाँ रहते इक्वल मतलब सबके साथ सम्मान के साथ हैं। तो ऐसा ही यहाँ सब में अलग अलग चीज़ें हो सकती हैं, सब में विभिन्नता हो सकती है, बट विरोध भी हो सकता है आपस में, लेकिन वहाँ पर विचारों और जीवन पद्धतियों की धारणाओं के साथ बहुलता के साथ रहा जाता है। तो इस तरीके से ये बताया गया है कि लोकतंत्र सिर्फ़ इतना इतना ही नहीं है। अब आगे है नए राज्यों का निर्माण। देखो यहाँ पर आ, देख लेते हैं हम कि कैसे दिखाया गया है। राज्य जो हैं 1960 से बने, ये कुछ तो हमने पहले ही कर लिए हैं। पहले मुंबई जो क्षेत्र हुआ करता था उसमें से गुजरात बन गया, जो मराठी भाषा बोल गुजराती और मराठी भाषा बोलने बोलने वाले लोग थे, इसमें से गुजरात और महाराष्ट्र बन गए 1960 में। फिर पंजाब से अलग होकर हिमाचल प्रदेश बना और हमारा हरियाणा बना। डिमांड 1956 में उठा ली गई थी, बट 1956 के लगभग 10 साल बाद 1966 में ये डिमांड पूरी हुई और हरियाणा से, सॉरी, पंजाब से हरियाणा और हिमाचल प्रदेश को अलग कर दिया गया। फिर उन्नीस सौ बहत्तर में पूर्वोत्तर जो राज्य हैं उनको बनाया गया, जैसे असम से अलग करके मेघालय को बनाया गया, इसमें यहाँ दिया हुआ है, मेघालय को बनाया गया, मणिपुर भी इसी साल बना, त्रिपुरा भी इसी साल बना, और मिजोरम और ये जो है मिजोरम और अरुणाचल प्रदेश उसी समय सामने आए, और नागालैंड जो है वो उन्नीस सौ तिरसठ में ही बन चुका था। तो इस तरीके से बहुत सारे राज्य बने। अब 2000 में भी कुछ राज्य बने। ये जो राज्य हैं ये अपने विकास के लिए, मतलब इन्होंने कहा कि इतना बड़ा क्षेत्र होने के कारण हमारा जो क्षेत्र है विकास नहीं हो पाता, सरकार विकास नहीं कर पाती, इसलिए प्रॉपर विकास के लिए क्षेत्र को अलग बनाया जाए। तो उस समय क्या हुआ, मध्य प्रदेश में से छत्तीसगढ़ निकाला गया और यूपी में से उत्तराखंड निकाला गया और बिहार में से झारखंड निकाला गया। 2000 में ये राज्य बने थे। इसके बाद भी डिमांड चलती रही, ये आंदोलन चलते रहे और तेलंगाना फिर बना है बाद में। इसके बाद महाराष्ट्र में आज भी डिमांड चल रही कि महाराष्ट्र में एक विदर्भ अलग राज्य हो, पश्चिमी उत्तर प्रदेश में एक हरित प्रदेश की डिमांड चल रही है, पश्चिम बंगाल के उत्तरी भाग में भी अलग राज्य की डिमांड चल रही है। तो आज भी ये डिमांड ख़त्म नहीं हुई है, भाषा के आधार पर ये डिमांड हो ही रही है। तो डियर स्टूडेंट, आपका फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट हो चुका है और इसकी एक्सरसाइज करने की आप खुद कोशिश करेंगे। एक बार जो मैच है, ट्रू फॉल्स है, इन सब सब चीज़ों को करने की कोशिश करेंगे और क्वेश्चन आंसर आपको प्रोवाइड करवा दिए जाएँगे। Good bye student.